अस्सलाम viewers, welcome to my new recipe. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मज़ेदार से गर्मा गर्म gud ke chawalon ki recipe. Winter का सीज़न शुरू हो चुका है और विंटर में gud ke chawal ना खाए जाए तो भाई मज़ा नहीं आने वाला, इसलिए विंटर में gud ke chawal खाने का मज़ा ही अलग है। इस रेसिपी को बनाने के लिए चलते हैं हम लोग अपनी रेसिपी की तरफ। देखें यहाँ पर मैंने ले ली है एक कटोरी चावल और एक कटोरी से दो गुना हमने ले लिया है यहाँ पर गुड़। एक कटोरी चावल है तो गुड़ होना चाहिए आपका दो कटोरी। बस यहाँ पर दो कटोरी मैंने गुड़ ले लिया है। इसके पतले पतले पीसेस बिल्कुल नहीं किए, जैसा गुड़ मेरे पास था मैंने वैसे ही ले लिया। अब यहाँ पर मैं ले लूँगी एक कुकर। कुकर में आप थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए रिफाइंड, या फिर आप घी डाल दीजिए। घी में बनाइए तो ज़्यादा अच्छे बनेंगे। घी जब हमारा गर्म हो जाए तब उसमें डाल देंगे दो लौंग और फिर उसके साथ ही हम डाल देंगे इसमें गुड़। सभी गुड़ को मैं इस तरह से इसमें डाल दूँगी और फिर उसके बाद मैं इसमें डालूँगी पानी। गुड़ को आपको छोटे छोटे पीसेस करने में या कुछ इस तरह का कि मतलब इतने बड़े बड़े गुड़ है के टुकड़े हैं तो ये कैसे मेल्ट होंगे, ये आराम से मेल्ट हो जाएंगे जब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक कटोरी चावल है तो तीन कटोरी मैं यहाँ पर पानी डालूँगी, क्योंकि gud ke chawal है थोड़े से गीले गीले से अच्छे लगते हैं, तो यहाँ पर मैं तीन कटोरी पानी डालूँगी। बस जब पानी में बॉयल आ जाएगा अच्छे से तब मैं इसमें चावल ऐड करूँगी। ये देखिए पानी में अच्छे से बॉयल आ चुका है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, यानी कि मैं केवल नारियल यहाँ पर डाल रही हूँ। अगर आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है, जो भी आपके पास अवेलेबल हो तो आप वो डाल दीजिए। बस यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नारियल डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी चावलों को। चावलों को मैंने अच्छे से धो लिया था। धोने के बाद थोड़ी देर के लिए रख दिया था ताकि चावल हमारे जो है बहुत ही सॉफ्ट बने। बस सभी चावलों को मैं यहाँ पर डाल दूँगी अच्छे से और फिर उसके बाद मैं इसमें सीटी लगा दूंगी। जब मैं इसको कवर करूंगी तो दो सीटी मैं इसकी तेज़ पर लगाऊंगी और एक सीटी मैं इसकी धीमी गैस पर लगाऊंगी, क्योंकि गुड़ डाला हुआ है इसमें तो चावल थोड़े से ऐंठते हैं, इसलिए सीटी थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में लगाएंगे ताकि चावल बिल्कुल सॉफ्ट बने, इसीलिए पानी भी थोड़ा ज़्यादा डाला है। दो सीटी आने के बाद ये देखिए हमारे चावल मस्त बन करके तैयार हो चुके हैं। बिल्कुल बहुत ही अच्छे खिले खिले से ये चावल बने हैं, आप देख सकते हैं। बहुत मज़े के ये चावल लगते हैं ना जब गरम गरम इनको सर्व करो या दूध के साथ जो लोग पसंद करते हैं, थोड़ा इसमें गाढ़ा मलाईदार दूध भी आप डाल के खाइए तो देखिए बहुत ही मज़े के ये चावल लगेंगे। और सबसे बड़ी ख़ास बात इन चावलों की ये होती है कि इनको बड़े भी पसंद करते हैं और बच्चे भी पसंद करते हैं, क्योंकि ये बनते ही इतने मज़े के हैं। बस अब मैं इनको सर्व करूँगी। सर्व करने के लिए मैंने ले ली है यहाँ पर एक प्लेट और मैं अब इसको निकालूंगी। देखिए क्या मज़ेदार हमारे चावल बन करके तैयार हुए हैं गुड़ के। बस मज़ेदार से हमारे ये gud ke chawal बन कर के तैयार हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आपको इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।